नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Gold MCX की। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन के सामने ये Gold MCX का चार्ट है, जिसमें मैंने पाँच मिनट के टाइम फ्रेम को लगाया हुआ है और इसमें जिस तरीके की मूवमेंट लास्ट ट्रेडिंग सेशन में रही और अभी जो करंट लाइव मार्केट चल रहा है, इसे देखते हुए हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि आने वाले टाइम में, आने वाले सेशन में वो कौन से प्राइस लेवल हैं जो इसमें सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम करेंगे और उन्हें देखते हुए हमारा आगे का क्या व्यू है, क्या हमें बाइंग करनी चाहिए, सेलिंग करनी चाहिए या थोड़ा सा वेट करना चाहिए किसी भी ट्रेड में एंटर करने से पहले। तो आइए शुरू करते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे Gold MCX का चार्ट। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन पर जो ये चार्ट है ये दिसंबर का कॉन्ट्रैक्ट है, ठीक है। अक्टूबर की लगभग एक्सपायरी हो ही गई है अब, मतलब एक्सपायर हो जाएगा और एकदम अभी जो भी ट्रेडर्स हैं वो मोस्टली दिसंबर के कॉन्ट्रैक्ट में एंटर कर चुके हैं। तो इसमें जिस तरीके की मूवमेंट रहेगी अब आज से हम इसी को डिस्कस करेंगे। आज और कल, कल से एक बार स्टार्ट कर लेते हैं। मार्केट ने एक स्ट्रेंथ को दिखाई दिखाया था, सेलिंग आई, प्राइसेस काफ़ी नीचे, काफ़ी नीचे, ये मतलब इतनी नीचे भी नहीं, गोल्ड ने थोड़ा सा अभी भी अपने आप को होल्ड करके रखा। जो सेलिंग थी गोल्ड में वो एक करेक्शन के लिए ठीक है, करेक्शन के तरीके से कह सकते हैं, पर एक डाउन ट्रेंड, फ्री फॉल या एक आ, मतलब इतनी एक्सट्रीमली वीकनेस गोल्ड के चार्ट पैटर्न में वो अभी देखने को नहीं मिली है, ठीक है। एक्सपेक्टेशन ये थी कि market flat to negative open हो सकता है और आज पॉजिटिव ओपन हुआ है। पॉजिटिव ओपनिंग के बाद गोल्ड ने अभी अपने आप को यहाँ पर सस्टेन किया हुआ है, 900 के ऊपर सस्टेन करने की कोशिश कर रहा है। कल आ, जो क्लोजिंग थी, क्लोजिंग सेशन से थोड़ा सा पहले मार्केट 800 के लेवल के आसपास बहुत अपने आप को होल्ड करने की कोशिश कर रहा था। यहाँ पर हम देख रहे हैं ये करेक्शन आई थी, ठीक है। गोल्ड के प्राइसेस में जो ये अभी स्ट्रेंथ हम देख रहे हैं, ये पूरे दिन सस्टेन करना गोल्ड के लिए काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो सकता है। इसमें देखिए, गोल्ड में मैं हमेशा आपको एक चीज़ बोलता हूँ कि दो मेजर फैक्टर हमेशा इन्वॉल्व होते हैं। पहला तो जो इससे डायरेक्ट लिंक है गोल्ड यूएसडी, वहाँ पर जिस तरीके की मूवमेंट चल रही है वो हमें Gold MCX में देखने को मिलेगी। दूसरा यूएसडी आईएनआर, यूएसडी आईएनआर में अगर स्ट्रेंथ है तो Gold MCX का नीचे की तरफ कंटिन्यू रहना वो थोड़ा सा मुश्किल बना रहता है, ठीक है। अगर उसमें एक वीकनेस आ जाएगी तो गोल्ड का ऊपर सस्टेन करना वो मुश्किल हो जाता है। थोड़ा सा आगे चलते हैं। अभी अगर हम इस ट्रेंड की बात करें तो थोड़ा सा स्लाइटली वीकनेस अभी हमें पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे इसमें नज़र आ रही है। और आगे चलते हैं पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे, यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पर भी पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे थोड़ी सी करेक्शन, रिकवरी, फिर करेक्शन, और इस लो को इसने यहाँ ब्रेक करा, मार्केट में थोड़ी सी और रिकवरी, और अभी करंटली 45,900 पे मार्केट होल्ड करता हुआ हमें नज़र आ रहा है। इंट्राडे में कुछ ऐसी मूवमेंट्स हो सकती है, शायद आपको ये आ, समझ में आने लगे कि अब प्राइसेस ऊपर जा रहे हैं, अब प्राइसेस नीचे आ रहे हैं, पर अल्टीमेटली गोल्ड में जो हम रिकवरी भी देखेंगे वो आ, बार बार इसे एक रेजिस्टेंस को फेस करना होगा। गोल्ड ने ऐसा नहीं है कि अगर करेक्शन नहीं है तो इसमें अभी एकदम से हम तेज़ी देख रहे हैं, तेज़ी की उम्मीद नहीं है। गोल्ड अपने आप को होल्ड करने की कोशिश कर रहा है सिर्फ इन लेवल्स पे। और आगे चलते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं क्या हमें नज़र आ रहा है। प्राइसेस में डाउन साइड, रिकवरी स्ट्रेंथ, फिर से वीकनेस, और यहाँ पर अगर हम देखें चार्ट को, चार्ट पैटर्न थोड़ा सा यहाँ पर क्लियर हो रहा है। देखिए जितना बड़ा टाइम फ्रेम होगा पैटर्न उतना ज़्यादा क्लियर होना शुरू हो जाएगा। प्राइसेस जो है यहाँ से इस वे में थोड़ा सा एक स्लोप इसका डाउनवर्ड ट्रेंड की तरफ है, करेक्शन दिखा रहा है। मार्केट ने अपने आप को सिर्फ हम इस ट्रेंड लाइन को देखते हुए हम कह सकते हैं कि थोड़ा सा होल्ड किया हुआ है, सपोर्ट ले लिया, ऊपर आ गया मार्केट, फिर नीचे आने की कोशिश कर सकता है। अगर अभी भी U S D I N R में कोई अभी जैसे मेरे ख्याल से पाँच छः पैसे की एक स्ट्रेंथ के साथ U S D I N R चल रहा है, तो अगर ये स्ट्रेंथ बढ़ती रहती है तो ज़रूर गोल्ड को थोड़ा सा एक सपोर्ट मिलेगा। अगर ये प्राइसेस यहीं पर रहते हैं करेंसी मार्केट में तो गोल्ड में इवनिंग सेशन आते आते या इवनिंग सेशन के थोड़ा सा और बाद हम कल का लो ब्रेक होते हुए देखेंगे। इस चीज़ की बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी नज़र आ रही है अभी, ठीक है। तो जो भी शॉर्ट सेलिंग में है उनमें रिस्क अभी इतना नहीं है। इतना क्या, मैं तो ये समझता हूँ कि अगर करेंसी मार्केट में थोड़ी सी वीकनेस भी आ गई तो गोल्ड के प्राइसेस एम सी एक्स पे एकदम से नीचे जाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो जो बायर्स हैं वो कहाँ पर थोड़ा सा सेफ फील कर सकते हैं, उसके लिए हम बात करेंगे लेवल्स को देखते हुए। थोड़ा और आगे चलते हैं चार घंटे के टाइम फ्रेम पे। यहाँ पर भी अगर हम देखें तो मार्केट में सेलिंग प्राइसेस यहाँ कंसोलिडेट हो रहे थे, नीचे फिर ऊपर, फिर से और नीचे, और अभी देखिए जो कंसोलिडेशन चल रहा है इसमें वो बिल्कुल लोएस्ट लेवल पे चल रहा है। इस पूरे के पूरे टाइम फ्रेम में, चार घंटे के टाइम फ्रेम में एक बहुत बड़ा एक हमें ट्रेंड नज़र आता है। अगस्त से लेकर अभी यहाँ पर सितंबर के एंड तक हमारे सामने व्यू है, और इस पूरे के पूरे व्यू में जो गोल्ड के प्राइसेस हैं वो अपने एक्सट्रीमली लोएस्ट लेवल पे अभी ट्रेड कर रहे हैं। हमें सिर्फ इंट्राडे में ऐसा लग रहा है कि मार्केट ने एक गैप अप ओपनिंग दिखाई है तो प्राइसेस में कहीं स्ट्रेंथ ऐसी ना आ जाए कि प्राइसेस यहीं से ऊपर की तरफ मूव करने लगे। देखिए जब भी आप मार्केट स्क्रीन के सामने बैठते हैं तो आपका जो ध्यान होता है वो सिर्फ इस चीज़ पे ज़्यादा होता है, मतलब ये साइकोलॉजी है कि मार्केट ने गैप अप ओपनिंग दिखाई है तो आ, आपको ये लगने लगता है कि मार्केट में स्ट्रेंथ है, पर ट्रेंड उसका नीचे है। वो आपको चीज़ चार्ट को देखते हुए थोड़ी सी समझ में आएगी। तो इसलिए मैं कहता हूँ कि चार्ट को आप अगर नहीं भी देखते, कुछ समझ भी नहीं आता, थोड़ा सा एक ओवरव्यू आप अगर ले लेंगे तो कहीं ना कहीं आपको शायद कुछ हेल्प मिलने लग जाएगी, ठीक है। मैं ये नहीं कहता कि आप बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट हो जाएंगे या कुछ हो जाएगा, जैसा भी थोड़ी सी एक क्लैरिटी आ जाती है।
और आगे एक बार चलते हैं, और आगे इतना क्लियर व्यू नहीं आएगा क्योंकि इसमें मैंने ये देखिए, ये आपको समझ में आ गया होगा, ये डॉटेड लाइन इसलिए क्योंकि तब सिर्फ इसी कॉन्ट्रैक्ट की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो इस कॉन्ट्रैक्ट में मार्केट नीचे, down side, down side, extremely low level market trade कर रहा है 45,924 पे। दिसंबर का कॉन्ट्रैक्ट 46,000 के नीचे सक्सेसफुली अपने प्राइसेस को होल्ड करता हुआ नजर आ रहा है। गोल्ड में बहुत बार हम इस तरीके का एक पैटर्न देखते हैं, एक रेंज होती है, रेंज को मार्केट होल्ड करके रखता है और फिर एकदम से प्राइसेस जो है आगे की तरफ मूव करते हैं, ठीक है। तो ये वही होल्डिंग पैटर्न है गोल्ड में अभी, जो हो सकता है थोड़े टाइम के लिए और यहाँ पर मार्केट अपने आप को होल्ड करने की कोशिश करे। इंट्राडे में कुछ ऐसे भी साइन दिखाए आने वाले टाइम में कि जैसे बाइंग आने लग गई है, पर ट्रेंड ओवरऑल नीचे का है। और कल जिस तरीके का इसने एक डाउन साइड में लेवल्स को ब्रेक किया है, मैं गोल्ड यूएसडी की भी बात कर रहा हूँ और एमसीएक्स की भी, तो एक बियरिशनेस के साइन हमें चार्ट्स पे बहुत क्लियर नज़र आ रहे हैं। एक बाउंस बैक हो सकता है इंट्राडे के लिए, ठीक है, वो चीज़ पॉसिबल रह सकती है, और उसमें भी अगर करेंसी मार्केट का थोड़ा सपोर्ट रहा तो, अदरवाइज मार्केट में सेलिंग कंटिन्यू है। वापस चलते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे, उन लेवल्स को अभी हम डिस्कस करते हैं जो हमारे लिए gold MCX दिसंबर कॉन्ट्रैक्ट में इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, इंट्राडे के लिए भी और थोड़ा सा पोजिशनल भी। इस पूरे के पूरे पैटर्न को अगर हम देखें, ये एक पैटर्न है इस तरीके का, मतलब लोअर लोज लग रहे हैं, लोअर हाइज लग रहे हैं। इस तरीके का पैटर्न हमेशा एक बियरिशनेस को के कंटिन्यूएशन के साइन देता है, ठीक है, जब तक कि मार्केट कुछ एक पर्टिकुलर लेवल के ऊपर आना ना शुरू कर दे। तो पहला लेवल जो नियरेस्ट लेवल है, जिसके बाद मार्केट में थोड़ी सी स्ट्रेंथ की हम एक्सपेक्टेशन रख सकते हैं, और वो स्ट्रेंथ भी इस तरीके से रहेगी कि मार्केट एक कंसोलिडेशन में आ गया है। अभी तो ये वीकनेस है क्योंकि लोअर लोज लगते जा रहे हैं सामने, ठीक है, वो कंसोलिडेशन हो जाएगा कि फ्रेश लो लगने में थोड़ी सी प्रॉब्लम आ सकती है गोल्ड को, तो वो प्राइस रहेगा 46,130, ठीक है, ये एक चीज़ है। दूसरी चीज़, इसके ऊपर जो इम्पोर्टेंट लेवल है वो है 46,470। तो ये प्राइस इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, हालांकि इसका ब्रेक होना जो सेलर्स हैं उनके लिए थोड़ी ये प्रॉब्लम क्रिएट कर देगा कि अब वापस नीचे जाने के लिए गोल्ड को थोड़ा टाइम लग सकता है, स्ट्रगल लगाना पड़ सकता है। पर 46470 मार्केट में थोड़ी स्ट्रेंथ के इंडिकेशन देगा और प्राइसेस जो है थोड़ा सा अपने आप को और ऊपर के प्राइसेस पे ले जाने के लिए कोशिश कर सकते हैं। इससे नेक्स्ट जो लेवल है वो है 47,150। यहाँ पर ये प्राइस ब्रेक होता है, मार्केट में एक रिवर्सल आने के चांसेस बनने लग जाएंगे। यहाँ पर ये प्राइस ब्रेक अगर हो गया गोल्ड में तो सिल्वर में भी अच्छी खासी स्ट्रेंथ आ रही होगी, सिल्वर में भी एक पुल बैक मिलेगा और प्राइसेस जो है ऊपर की तरफ मूव करना शुरू कर देंगे। 47,150 दिसंबर कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है। और इसके बाद जो नेक्स्ट लेवल है वो लास्ट रेजिस्टेंस रहेगा गोल्ड के लिए 48,250। ये दोनों जो प्राइसेस हैं इनके ऊपर मार्केट का क्लोज होना मैटर करेगा, 48,250 के ऊपर और 47,150 के ऊपर। इसमें कोई इंट्राडे लेवल का ब्रेक होना, सस्टेन करना मैटर नहीं करेगा, क्लोजिंग, डेली क्लोजिंग मैटर करेगी। डाउन साइड के लिए मार्केट में अभी आने वाले टाइम में 45,000 तक का भी लेवल्स देख, देखने को मिल सकते हैं, जिसमें पहला अभी इस कॉन्ट्रैक्ट में बात कर रहा हूँ, वो पहला सपोर्ट इसे 45,500 के आसपास कहीं पर मिल सकता है। ठीक है, तो एक चीज़ काफ़ी क्लियर है कि मार्केट में हम बाइंग तो देखिए बिल्कुल अवॉइड करनी है। मार्केट ने गैप अप ओपनिंग दी है, ये सिर्फ उनके लिए एक अपॉर्चुनिटी हो सकती है एग्जिट करने के लिए जिनकी बाइंग की पोजीशन बनी हुई है। मार्केट थोड़ा सा ऊपर आया, आप अगर नहीं निकलते अभी तो थोड़ा सा आप ज़्यादा रिस्क ले रहे हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये कुछ लेवल्स हैं जो अभी हमने डिस्कस किए और इनकी इंपॉर्टेंस क्या है वो डिस्कस करी। तो ये था मेरा Gold MCX पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहें मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।